विधान सबाद चुनाओ खत्म होने के बाद एक तरफ जहां बीजेपी अपनी पार्टी से गद्दारी करने वाले नेताओं पर कारवाई में जुटी है तो वहीं दूसरी तरफ गद्दारों की लिष्ट में बड़े बड़े नेताओं के नाम भी सामने आ रहे हैं पीली भीत की बर्खेडा विधान सबा से बीजेपी विधायक रहे किशनलाल राजपूत का एक आडियो सोशल मीडिया पर वाइरल है जिसमें वो अपने पार्टी के प्रत्याशी को छोड़ कर समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी को वोट करने की अपील कर रहे हैं बर्खेडा सीट से 2017 में किशनलाल राजपूत विधायक चुने गए थे पात साल के कारिकाल में जनता के बीच ना जाने और जनता की शिकायते ना सुनने के कारण उनका शेत्र में विरोध शुरू हो गया जिसके कारण भारतिये जनता पार्टी ने उनका टिकेट काट कर स्वामी प्रवक्तानंद को अपना उम्मीदवार बना लिया जिसके बाद विधान सभा चुनाओ की नतीजे सामने आने के बाद सौमी प्रवक्तानंद बड़े अंतर से समाजवाधी पार्टी के पर्तियाशी हेमराजवर्मा से जीत गए सौमी प्रवक्तानंद की जीत के बाद एक तरफ जहां कारेकर्ता जश्न मना रहे थे तो वहीं दूसी तरफ बीजेपी विधायक रहे किशनलाल राजपूत का एक आडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया वाइरल हुए आडियो में किशनलाल राजपूत एक कारिकर्ता से बाचीत करते हुए कह रहे हैं कि सारे वोट सपा प्रत्याशी हेमराज वर्मा को दिलवा दो हेमराज वर्मा को जिताने के लिए पूरी ताकत लगा दो मैं भी लगातार शेत्र में घूम रहा हूँ सोशल मीडिया पर वाइरल हुए आडियो में पूर बीजेपी विधायक भारतिय जनता पार्टी के प्रत्याशी स्वामी प्रवक्तानंद को हारता हुआ भी बता रहे हैं साथ ही किशन कहते हैं कि अगर सामी प्रवक्तानंद जीत गया तो ब्लॉक प्रतिनिधी कं म्लेश विधायक बन जाएगा हालाकि ये पहली बार नहीं है पहले भी किशनलाल सामी प्रवक्तानंद का विरोध कर चुके हैं इससे पहले टिकट बटवारे को लेकर भी एक और यो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था जिसमें बसपा प्रत्याशी को मैदान में उतारने की जुगत में बाजपा विधायक किशनलाल राजपूत जुटे हुए थे साथ ही उन्होंने स्वामी प्रवक्ता नंद को ढोंगी तक करार दिया था फिलहल मौजूदा मामले को लेकर पार्टी कारवाई करने के मूड में नज़र आ रही है अब किशनलाल राजपूत पर क्या कारवाई होगी ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देख 24